दोस्तों, आज भागदौड़ भरी ज़िंदगी में व्यक्ति इतना अधिक व्यस्त हो गया है कि उसे अपनी फैमिली के लिए भी उसके पास समय नहीं होता है और भागदौड़ भरी ज़िंदगी की वजह से इतनी उलझनें उसके दिमाग में चलती रहती हैं कि वो तनावग्रस्त हो जाता है। हर कार्य में अगर वो सफल होना चाहता है लेकिन उसे सफलताएं नहीं मिलती हैं। इसके लिए हमारे जन्मांक के वो नौ ग्रह तो जिम्मेदार होते ही होते हैं। साथ में हमारी ग्रह दशाएं अगर विपरीत चल रही हों तब ये समस्या और ज़्यादा बढ़ जाती है, या अचानक चलते हुए कारोबार में किसी की टोक लग जाती है, बद्दुआ लग जाती है, नज़र लग जाती है, वो भी इसका कारण होती है। तो आज मैं आपको नज़र टोक को दूर करने का एक आपको आसान उपाय दूंगी। इसके साथ ही आपको आपके दिन को लकी और बेहतर बनाने के लिए, साथ में अपने नौ ग्रहों का सपोर्ट पाने के लिए आपको अमृत की बूंद और jaduiakshar दूंगी। तो आप वीडियो को लास्ट तक पूरा अवश्य देखें। हर मुश्किल हो आसान, सबका है समाधान। नमस्कार, मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त archanagupta अपने ज्योतिष के चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं जो आपको प्रतिदिन अमृत की बूंद और jaduiakshar देती हूँ वो आपके दिन को लकी और बेहतर बनाने के लिए, नौ ग्रहों का सपोर्ट पाने के लिए। मेरा एकमात्र उद्देश्य है आपको अधिक से अधिक आपके जीवन में खुशियाँ ला सकूँ, आपके जीवन में आपके जीवन को तनाव मुक्त बना सकूँ। ऐसे सरल और सिंपल उपाय देके जिसे आप आसानी से कर सकें, जिसमें ना तो आपका समय ही लगे ना ही कोई धन खर्च हो। इसीलिए मैं इतने अच-, अचूक और सरल उपाय आपके लिए खोज कर लाई हूँ। और यकीन मानिए, अगर आप इनको अपनाना शुरू कर देंगे तो आप खुद हैरान रह जाएंगे इन प्रयोगों को करने से। आप इन प्रयोगों को एक बार करने लगेंगे और जब इनका सुफल आपको मिलेगा तो आप इनको छोड़ ही नहीं पाएंगे। दोस्तों, मैं जो आपको प्रतिदिन अमृत की बूंद और jaduiakshar देती हूँ वो नौ ग्रहों पर आधारित है। प्रतिदिन की ग्रह परिस्थितियों के आधार पर इन प्रयोगों को तैयार किया जाता है। आपकी कोई भी राशि हो, आपके जन्मांग में ग्रहों की कोई भी अवस्था रही हो, आप किसी भी देश में रहते हो, आप भारत में रहते हो, भारत से बाहर किसी भी देश में रहते हो, ये 10 वर्ष के बच्चे से लेकर 90 वर्ष तक के बुजुर्ग, बच्चे, महिला, पुरुष, बुजुर्ग सभी के लिए समान रूप से उपयोगी प्रभावी हैं। प्रतिदिन के प्रयोगों को करने से आपके जन्मांक के नौ के नौ ग्रह प्रतिदिन के उपायों से संतुलित होने लगते हैं, पीड़ाएं शांत होने लगती हैं, कमज़ोर होते हैं तो बल आता है, शुभ होते हैं तो शुभता बढ़ने लगती है। दोस्तों, हमारे जीवन में हमारा जन्म जिस लग्न में हुआ होता है, अगर उस लग्न में हमारी ग्रह दशाएं इस तरह की आ जाती हैं, महादशाएं, अगर वो हमारे लग्न के विपरीत हैं तो हमारे संघर्ष को बढ़ा देती हैं। हमारे हर प्रयास, 4 कदम चलने पर हम 2 कदम रह जाते हैं और हम इतनी मेहनत के बावजूद भी अपने जन्मांक से वो शुभ फल प्राप्त नहीं कर पाते। हमें समझ में नहीं आता हम क्या कर लें।
बेचैनी और घबराहट बढ़ने लगती है। तनाव इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि लगता है कि सब कुछ छूट रहा है हमसे, रिश्ते छूट रहे हैं, बच्चों के करियर में बाधा आ रही है या बीमारियां घर कर रही हैं, मन अशांत रहने लगता है। आप सिंपल से दो मेरे प्रयोग कीजिए, अमृत की बूंद और jaduiakshar, धैर्य के साथ, साथ में पूरी पॉजिटिविटी के साथ। जब हम कोई भी कार्य विश्वास के साथ शुरू करते हैं, इसमें आपको श्रद्धा और विश्वास बहुत ज़रूरी है। जब हम चीज़ों में श्रद्धा और विश्वास करते हैं तब ये हमको इफ़ेक्ट इनका हमें बहुत जल्दी आता है। और जब हम बार बार कहते हैं कि कुछ नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, कुछ तो हो नहीं रहा है, तो इसका इफ़ेक्ट आपको कभी नहीं आ सकता। मैं इसीलिए बार बार आपसे कहती हूँ, मेरे कोई भी आप प्रयोग कर रहे हैं उसमें आपकी श्रद्धा और विश्वास होना बेहद आवश्यक है। ये जो मैं प्रयोग देती हूँ वो मात्र एक एक मिनट के होते हैं और जो किचन की चीज़ वस्तुओं से हो जाते हैं। सबसे पहले जो असर आपको दिखाई देता है कि आपको मानसिक शांति का अनुभव होने लगता है, आपका मन शांत रहने लगता है, आपकी सोच पॉजिटिव होने लगती है। जहाँ हर कार्य में आपको लगता है कि ये असंभव कार्य मैं नहीं कर पाऊँगा, उसी कार्य में आपको इतनी ज़्यादा एनर्जी अपने अंदर आप फील करने लगते हैं, आपको लगता है कि अब तो मैं ये कार्य कर ही जाऊँगा। इसके साथ ही इम्यूनिटी बूस्ट होने लगती है, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ने लगती है आपकी, ऑरा क्लीन होने लगती है। जो ऑरा हमारे बॉडी के चारों ओर एक लेयर होती है जिस पे लोगों की नज़र और बददुआ और टोक लग जाती है, वो भी क्लीन होने लगती है। तो इन प्रयोगों को आप स्वयं करें, परिवार के सभी सदस्य करें, तब आपको इनका जल्दी असर दिखाई देने लगेगा। आपके नौ ग्रहों का आपको सपोर्ट मिलने लगता है, आपका भाग्य आपके साथ देने लगता है। तो इन प्रयोगों को बहुत ही सरल और सिंपल है, ज़रूर कीजिए। 16 जनवरी 2021 दिन शनिवार, आज का राहु काल है नौ बजकर पैंतालीस मिनट से सुबह ग्यारह बजकर पाँच मिनट तक। इस समय आपको कोई भी शुभ नया कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। आज का अभिजीत मुहूर्त का समय है बारह बजकर छः मिनट से बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। इस समय आप कोई भी शुभ नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। आज की अमृत की बूंद में आपको एक कपूर का टुकड़ा, उसको अपने हाथ से मसल लीजिए और नहाने के पानी में मिक्स कर लीजिए। पाँच मिनट उसे पड़ा रहने दीजिए, उसके बाद उस पानी से स्नान कर लीजिए। प्रयोग पूरा हुआ। आज का jaduiakshar है गजानन वाला गा। इस गा शब्द को आप लेफ्ट हैंड पर रेड कलर के पेन से कहीं भी लिखकर छोड़ दीजिए। 24 घंटे तक इसे लिखा रहने दीजिए। दूसरे दिन आप नहाएंगे, धुल जाएगा। मैं आपको नया शब्द दूंगी, आप इसको फिर से लिख सकते हैं। आप इसको अपने हाथ पर नहीं लिखना चाहते हैं, छोटी सी सफ़ेद कागज़ की चिट ले लीजिए, रेड कलर के पेन से लिखिए, फोल्ड करके पर्स या पॉकेट में रखिए। 24 घंटे तक अपने साथ रखिए, दूसरे दिन फाड़कर किसी पेड़ की जड़ में छोड़ दीजिए। आप इसको अपनी मदर टंग यानी मातृभाषा में भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रोनाउंसिएशन उसका गा ही होना चाहिए। आपको मेरे ये वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, साथ में कमेंट भी करें, साथ में शेयर भी करें अपने फैमिली मेम्बर्स में, फ्रेंड सर्कल में, सोशल मीडिया पे, जिससे कि और लोग भी इनसे फ़ायदा ले सकें। आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी में उजाला ला सकता है।
साथ में अगर आप मेरे इस चैनल से नए जुड़े हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। आप मुझसे किसी ज्योतिषी समस्या का समाधान चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आप कॉल या मैसेज के द्वारा प्रोसीजर जान सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight zero double seven five zero six five one zero. अगर आप, मैं वीडियो में आपको कुछ जो आपको उपाय बताती हूँ, अगर उसमें आपको समझने में कोई दिक्कत हो रही है तो आप मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में वो क्वेश्चन लिखिए, मैं उसका आपको आंसर अवश्य दूंगी। कोई और समस्या जानना चाहते हैं जिसके लिए सभी लोग जानना चाहते हो तो वो समस्या भी आप लिखिए, मैं उस पर वीडियो बनाकर आपकी समस्या को हल करने का प्रयास करूंगी अपने ज्ञानानुसार। इसके अलावा और भी कुछ जानकारी आप चाहते हैं तो यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए। अब जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए वर्ष शुभ हो, ऐसी मेरी ईश्वर से कामना है। वो सभी बच्चे, बुजुर्ग, महिला, पुरुष जिनका की बर्थडे है या वो पति पत्नी जिनकी की मैरिज एनिवर्सरी है, किसी भी वर्ष में 16 जनवरी उनकी बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है, वो इस प्रयोग को करेंगे। एक वाइट कलर के पेपर पर हल्दी से सेवन नंबर लिखेंगे, फोल्ड करके अपने पर्स या पॉकेट में रखेंगे। ये अंक इनको वर्ष भर सुख समृद्धि और शांति प्रदान करेगा। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया, आज मैं आपको नज़र टोक और बद्दुआ के लिए उपाय देने वाली हूँ। हमें पता ही नहीं होता है, कभी हम अच्छे कपड़े पहन के निकले तो किसी ने हमें टोक लगा दी और हम आते ही बीमार पड़ गए, आंखें नहीं खुल रही हैं, सर में भयानक दर्द हो रहा है, एकदम ऐसा लग रहा है जैसे बुखार सा चढ़ गया है, समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों हुआ। या हम अच्छे खासे घर से बाहर गए थे, लौट कर आए तो ऐसा लग रहा है कि अब तो शरीर से चला ही नहीं जाएगा, उठा ही नहीं जाएगा, एकदम से बीमार जैसा फील होने लगता है। या हम कोई नया वाहन लाए उस पर टोक लग गई, या हमारे घर में कोई आया वो हमारे घर को देख कर एकदम से हमें टोक लगा गया, और उसकी नज़रों का टोक लगती है, वो अपने मुंह से नहीं बोलता लेकिन उसकी नज़र की टोक लग जाती है और हम समझ ही नहीं पाते हैं। तो इसके लिए आप जिस भी व्यक्ति को ये टोक लगी है, आप अपने पैर की चप्पल ले लीजिए या जूता ले लीजिए, जो भी आपके पास है, सात बार ऊपर से लेकर नीचे तक उसके आप घुमाइए। आप बोलिए हंसनी या खिजनी जा, हंसनी या खिजनी जा। इसको सात बार आप सिर से ऊपर से लेकर नीचे तक पीड़ित व्यक्ति के सिर से आप उबार लीजिए। अगर वाहन है आपका तो उस वाहन से उतार दीजिए इस तरह से, और उसको बहुत ज़ोर से कस के ज़मीन पर पटक दीजिए। जितनी ज़ोर से वो बजेगा आपको समझ में आ जाएगा कितनी ज़ोर की उसको व्यक्ति को नज़र लगी है। और कुछ ही देर में, कुछ ही मिनटों में आप देखेंगे उस व्यक्ति को आराम आ गया है, उसकी वो नज़र टोक उतर गई है। मैं आपको आगे भी नज़र बद्दुआ टोक उतारने का एक बहुत ही अचूक उपाय दूंगी, जो आप अगर हर हफ्ते अपनाते रहेंगे तो आपको कैसी भी बद्दुआ नज़र टोक लगी होगी, व्यापार में लगी है, वाहन पे लगी है, आपको खुद को लगी है, घर में लगी है, वो आपकी उतरना शुरू हो जाएगी। आप इसको ज़रूर आजमाएं। अगर बच्चा रो रहा है बहुत ज़्यादा, दूध नहीं पी रहा है, तो ये आप इस तरह से नज़र उतारें।
वाहन में बार बार एक्सीडेंट हो रहा है तब इसका नज़र उतारें, या कोई व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा पीड़ित हो रहा है, कोई दवाई नहीं लग रही है, उसकी भी आप इस तरह से नज़र उतारें। आप इसको प्रतिदिन भी उतार सकती हैं, इसमें बार के लिए कोई देखने की ज़रूरत नहीं है। आप प्रतिदिन भी इस नज़र को उतार सकती हैं पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से। आप देखेंगे कितनी जल्दी उसको दवाएं लगने लगेंगी, कितनी जल्दी वो ठीक हो जाएगा। ये नज़र टोक बहुत जल्दी इस उपाय से उतर जाती है। अगर आपको इसमें कुछ नहीं समझ में आए तो आप यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मैं इसी तरह के आपके लिए सरल और अचूक उपाय लाती रहूँगी, तो आप मेरा चैनल देखना ना भूलें। धन्यवाद।